नमस्कार मित्रों, मैं आपको एक ऐसी रहस्यमयी चमत्कारी वनस्पति के बारे में बताने जा रहा हूं जिसके फायदे हैरान कर देने वाले हैं। यह एक तांत्रिक वनस्पति है जिसका नाम है सुदर्शन। इसके फायदे अद्भुत हैं और इसका प्रयोग ऊपरी बाधा, भूत प्रेत समस्या तथा घर का वास्तु ठीक करने के लिए उपयोग किया जाता है। तो दोस्तों, आप सभी से अनुरोध है इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा जो मैं समझाना चाहता हूँ। साथ ही दोस्तों, बहुत सारे हमारे दर्शक हैं जिनको हमसे शिकायत रहती है, तो भैया अगर वीडियो काट काट के देखोगे और वीडियो आधी अधूरी देखोगे तो कैसे समझ में आएगा, और आपको तो जो भी समझाऊंगा तो उसमें तो आपको कमी दिखेगी ही दिखेगी, क्योंकि जब तक आप वीडियो पूरा सही से नहीं देखोगे तब तक आपको समझ में नहीं आएगा मैं क्या मैं समझाना चाहता हूँ। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ इस चमत्कारी तांत्रिक वनस्पति सुदर्शन के बारे में। तो दोस्तों, इसका जो प्रयोग होता है अधिकतर इसका प्रयोग होता है आकर्षण के लिए, सम्मोहन के लिए, किसी भी व्यक्ति को सम्मोहित करने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है, किसी भी व्यक्ति को अपने वश में करने के लिए प्रयोग किया जाता है। जैसे कि आपने देखा होगा बहुत सारे ऐसे सरकारी अफसर होते हैं, और यानी कि जितने भी सरकारी अफसर होते हैं उनको वशीभूत करने के लिए, उनको सम्मोहित करते करने के लिए, उनको आकर्षण करने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो दोस्तों चलिए मैं आपको विस्तार से बताता हूं इस रह, इस रहस्यमयी चमत्कारी sudarshan vanashpati के बारे में। तो दोस्तों आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को पूरा अंत तक देखिएगा, तभी आपके समझ में आएगा, नहीं तो ऐसे नहीं समझ में आएगा। और दोस्तों एक बात और, बहुत सारे हमारे दर्शक हैं जिनको इस बात की भी शिकायत रहती है कि जो है मैं उन्हें टाइम नहीं दे पाता। तो दोस्तों ऐसा है कि मेरे पास समय बहुत कम रहता है और मैं अधिकतर बिजी रहता हूँ और यहाँ वहाँ के क्षेत्र में वनस्पति खोजने के लिए जाता रहता हूँ और मेरे पास दूसरे कार्य भी होते हैं जिसके कारण जो है मैं समय नहीं दे पा रहा। इसके लिए मैं आपसे क्षमा चाहता हूँ और आशा करता हूँ कि आप जो है मेरी भावनाओं को समझेंगे। तो चलिए मैं आपको इस वनस्पति के बारे में बताने जा रहा हूं और आप सभी से अनुरोध है कि ऐसी ही वीडियो पाने के लिए और ऐसी ही चमत्कारी रहस्यमय जानकारी के लिए आप जो है हमारे वीडियो को लाइक करना ना भूलें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और घंटी जरूर दबा लें ऐसी ही वीडियो पाने के लिए, क्योंकि मित्रों हम अपने चैनल के माध्यम से तांत्रिक औषधि तथा आयुर्वेदिक औषधि एवं तांत्रिक साधनाएं और सावर मंत्र साधनाएं तथा रहस्यमयी तांत्रिक पक्षी एवं अनेकों प्रकार की रहस्यमयी चमत्कारी जानकारियां लाते रहते हैं। तो दोस्तों इसलिए आप सभी से अनुरोध है कि इस वीडियो को, जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर करें और हमारे वीडियो को जो है ज़्यादा से ज़्यादा आप जो है लाइक करें। तो दोस्तों चलिए मैं आपको बताता हूँ इस चमत्कारी वनस्पति के बारे में। भारत के प्राचीन काम रत्नम नामक ग्रंथ में sudarshan vanashpati तंत्र के प्रामाणिकता का विवरण मिलता है तथा प्राचीन काल से ही इस तांत्रिक वनस्पति के तंत्र प्रयोग होते रहे हैं। सुदर्शन वृक्ष की जड़ को कलाई में पहनकर यदि कोई संग्राम में या युद्ध में जाता है तो सुदर्शन चक्रधारी श्री कृष्ण की कृपा से विजयी होता है। सुदर्शन वृक्ष का ज़्यादातर तंत्र तंत्र प्रयोग किया जाता है। जी हाँ दोस्तों, जो सुदर्शन नामक वनस्पति होती है इसका प्रयोग ज़्यादातर तंत्र प्रयोग के लिए किया जाता है। राजा महाराजा, राज कर्मचारी जो कि वर्तमान समय में मंत्री या सरकारी मुलाजिम या कर्मचारी होते हैं को वश में करने के लिए किया जाता है। ऐसा कैसे होता है तो दोस्तों चलिए आपको बताते हैं। उसका उल्लेख भी इसी ग्रंथ में दिया है। जी हाँ दोस्तों, जो मैंने आपको नाम बताया है और इस चमत्कारी तांत्रिक ग्रंथ का नाम है कामरत्नम। इसी में ही दोस्तों इसके बारे में जानकारी दी गई है। किसी भी चुनाव को जीतने के लिए भी sudarshan vanashpati का प्रयोग किया जाता है। एक रामबाण की तरह काम करता है। जी हाँ दोस्तों, अगर कोई व्यक्ति चुनाव में खड़ा होना चाहता है, चुनाव जीतने के लिए इस चमत्कारी वनस्पति का प्रयोग किया जाता है। मित्रों, कोर्ट केस में फंसे हुए व्यक्ति यदि सुदर्शन की जड़ को कलाई में पहनकर कचहरी में यानी कोर्ट में जाएं तो वो अवश्य ही जीत हासिल करता है तथा इस जड़ी के प्रभाव से अपने नगर या कस्बे में लोकप्रिय होता चला जाता है। जिस वस्तु या घर में यह वृक्ष होता है वहां उपरी हवा, पिशाच बाधा, भूत प्रेत या नकारात्मक ऊर्जा का भय नहीं रहता। sudarshan vanashpati घर के वायुमंडल में चक्र की भांति एक रक्षा चक्र का निर्माण करता है जो साधारणतः दृष्टिगोचर नहीं होता। प्राचीन कामरत्नम ग्रंथ में यह उल्लेख है कि करे सुदर्शनम बधवा सा राजप्रियो भवेत, अर्थात कलाई पर सुदर्शन की जड़ बांधने पर राजा का प्रिय पात्र होता है। और जो प्राचीन काल था, जी हाँ दोस्तों, प्राचीन काल के नियम अनुसार सुदर्शन की जड़ को रवि पुष्य मृत में प्राप्त कर ओम नमः विश्वरूपाय सर्वत्र विजयम कुरु कुरु स्वाहा एक बार दोबारा मंत्र बोल देता हूँ। ओम नमः विश्वरूपाय सर्वत्र विजयम कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र का कम से कम 108 बार जप द्वारा इसे सिद्ध कर लें और उसके बाद इसका प्रयोग करें। जी हाँ दोस्तों, लेकिन इसको जपना कब है? रवि पुष्य में मृत में। जी हाँ दोस्तों, रवि पुष्य मृत आता है, यह एक नक्षत्र होता है। आप जो विक्रम संवत नामक कैलेंडर लेकर के आ जाइएगा, उसमें आपको पूरी जानकारी मिल जाएगी। ठीक है दोस्तों, और फिर आपको इस मंत्र को, मंत्र है ओम नमः विश्वरूपाय। जी हाँ दोस्तों, ओम नमः विश्व विश्वरूपाय सर्वत्र विजयम कुरु कुरु स्वाहा। मंत्र का कम से कम 108 बार जाप करना है और सिद्ध कर लेना है। और वास्तु में sudarshan vanashpati को पूरब दिशा के बीचों बीच न लगाकर भूखंड की पूर्वी चार दीवारी के पूर्व के माध्यम में लगाएं। इससे ये घर की रक्षा के साथ साथ घर के सदस्यों की लोकप्रियता को भी बढ़ाता है। इसके अलावा रवि पुष्य मृत योग में इस वृक्ष की जड़ के साथ तुलसी पत्र और कपूर को पीसकर किसी वस्त्र पर लेपन करें तथा उस वस्त्र की बत्ती बनाकर विष्णु क्रांता यानी कि श्वेत अपराजिता के बीजों के तेल के दीपक में जलाकर सावधानी पूर्वक इसका काजल तैयार कर अपनी आंखों में काजल की बाती लगाकर किसी राजा, मंत्री या सरकारी मुलाजिम के पास यानी कर्मचारी के पास जाने पर उसका वशीकरण हो जाता है। वनस्पति तंत्र में किसी राजा, राज कर्मचारी या मंत्री का प्रिय पात्र बनने के लिए सुदर्शन वृक्ष किसी वरदान से कम नहीं। तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आपको यह जानकारी पसंद आई होगी और अगर फिर भी आपके कोई सवाल है आप हमसे कमेंट में पूछ सकते हैं। और मित्रों, हमारा एक नया चैनल भी है रहस्यमय ज्ञान के नाम से, जिसका लिंक मैं अपनी इसी वीडियो के नीचे दे दूंगा। और उसमें दोस्तों हमने बहुत सारी ऐसी जानकारी दी है जो कि आपके बहुत काम आएंगी और आने वाले भविष्य में भी हम उस चैनल पर जो है हम बहुत सारी वीडियो अपलोड करेंगे और करते रहेंगे। दोस्तों, जो हमारा नया चैनल है जिसका नाम रहस्यमय ज्ञान है, उसका लिंक हमने अपनी इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के नीचे दे दिया है, आप वहां जा कर के देख सकते हैं। वहां पर आपको दोस्तों क्लिक करना है, उस लिंक पर आप हमारे नए चैनल पर पहुंच जाएंगे और आपको हमारे नए चैनल पर पहुंचते ही हमारा जो नया चैनल है रहस्यमय ज्ञान, जिसमें अनेकों प्रकार की रहस्यमय आपको जानकारी मिलेगी, साधनाएं मिलेंगी, उस चैनल को, जो हमारा नया चैनल है जिसका नाम है रहस्यमय ज्ञान, उस चैनल को आपको जाकर के सब्सक्राइब करना है लिंक पे क्लिक करके, जिसका लिंक मैं इस वीडियो के नीचे दूंगा, और उसको जाकर के सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन यानी घंटी दबा लीजिएगा। और साथ ही दोस्तों हमारी वीडियो को लाइक कर लीजिएगा और दूसरों के साथ भी शेयर कर दीजिएगा मित्रों, ताकि दूसरे भी इसका लाभ ले सकें। बहुत अच्छी जानकारी है जो कि दोस्तों, जो तांत्रिक जानकारी होती है ना मित्रों, जो प्राचीन काल में जो तांत्रिक ओझा होते थे, जो बहुत सारे जो प्राचीन ज्ञान था, वो सब कुछ आपको जो है हमारे नए चैनल पर मिलेगा और इस चैनल पे भी मिलेगा। तो दोस्तों आपसे अनुरोध है, आप प्लीज़ आप हमारे नए चैनल जिसका नाम है रहस्यमय ज्ञान, जिसका लिंक हमने अपनी इसी वीडियो के नीचे दे रखा है, उस पे जाएं और वहां पर उस लिंक पर क्लिक करके आप हमारे नए चैनल पर जाएं जिसका नाम है रहस्यमय ज्ञान, और उसको सब्सक्राइब करें, घंटी दबाएं और वीडियो लाइक करें। बस आपसे यही प्रार्थना है ताकि आप हमसे जुड़ सकें और ज़्यादा से ज़्यादा प्राचीन ज्ञान, तांत्रिक साधनाएं, रहस्यमय ज्ञान पा सकें। धन्यवाद। अगर कोई कमी रह गई हो तो क्षमा करें।